What is up भाई लोग, क्या बोलते, सभी का सुवागत है पियार किल फैक्ट्स में और क्या आप लोगों को पता है कि इंडिया में करीबन 180 मिलियन लोगों को घुटने का दर्द है जैसे जैसे आपकी एज बढ़ते जाती है, आप 50-60 साल के इसमें पोच्छते हो वैसे ही आपके घुटने चटकना चालू हो जाते है हमारे इंडिया में 15 करोड इंडियन्स को नीब प्रॉबलम हो गई थी 2019 में उनमें से 3 करोड लोग तो ठीक हो चुके है क्यूंकि वो तो कम एज़के थे पर अभी भी 12 करोड इंडियन्स को अर्थर आइटिस का बहुत जादा प्रॉबलम है मेरे भाई क्यूंकि उनको बहुत जादा दिक्कत हो रही है 2011 के रिसर्च में मतलब ब्रिटिश टड़ी इन जर्रनल अर्थर आइटिस और रिमेटिजम में पता चला कि टूथर्ड वुमेन को अर्ली एज में ही उनको नीपेन चालू हो जाता है और मेंस को 60 एज के बाद मतलब 60 साल के बाद करीबन 14 परसेंट इंडियन्स को हर मैने में तीन बार डॉक्टर के पास जाना पड़ता है जॉइन्ट पेन के कारण और भाई लोग क्या आप लोगों को पता है कि युनिवर्सिटी ओफ टोनोनोटो ने एक मेडिकल रिपोर्ट पब्लिश की एक आदमी ने 2016 में घुटने के दर्थ के कारण उसने सुसाइड अटेम्ट करने की कोशिश की मतलब भाई वो सुसाइड अटेम्ट कर रहा है मतलब उसको बहुत जादा दिक्कत हो रही होगी इसी वज़े से तो उसने ये स्टेप उठा होगा पर भाई लोग मन में क्वेशन आता है कि नीपेन होता कैसे है तो देखो अगर किसी की एज 50 से 60 है उनमें नीपेन होना कॉमन है क्योंकि हमारे नी में एक कार्टिलेज होता है जो हमारे जॉइन्स में कुशन की तरह काम करता है जब उस कार्टिलेज में क्रैक आ जाती है या कोई मसल टियर हो जाती है तब वहाँ फ्रिक्शन होता है बोन्स की बीच में और तब जाके जॉइन्स फ्लूइट्स ब्रेकडाउन हो जाता है जिसकी वज़े से भाई बयानक दर्द होना चालू हो जाता है और भाई लोग नीपेन की स्टाइटिंग हमेशा इंटरनल से ही नहीं होती है कभी कभी हम ऐसे भी काम कर लेते हैं जिसकी वज़े से हमारी मसल्स लॉक हो जाती है जैसे कि हेवी फिजिकल आक्टिविटी गुटनों पर बहुत ज़्यादा देर तक बैटना ज़्यादा चलना नहीं एक जग़पर ही बैठे रहना ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं ऐसे बहुत सारी चीज़े जो इन्वाल्व है नीप पेन में भाई लोग हम लोगों ने बहुत ज़्यादा नौलेज गेन कर ली अब आते हैं मैं कौसन पर कि कैसे घुटने के दर्थ को घर पर कम करे या खतम करे हाउ टू स्टॉप नीपेन आट हो तो टॉपिक चालू करने से पहले मैं आपको पहले ही बता दू कि अगर आपको बहुत ज़ादा दर्थ है नी में घुटने में तो आपको पहले डॉक्टर के पास जाना चाहिए मेरे भाई लोग क्योंकि ये स्टेप्स में बताऊंगा आप अपका दर्थ बढ़ जाएगा तो आप लोगी मुझे कमेंट बॉक्स में गाली दोगे इसी वज़े से आप लोग पहले डॉक्टर को कंसल्ट कर लो अगर आप लोगों को बहुत ज़ादा दर्थ है तो भाई लोग ये स्टेप्स उन लोगों के लिए है जिनको छोटा मोटा नी प्रॉब्लेम है और जिनको बिल्कूल ही नी प्रॉब्लेम नहीं है और वो ये स्टेप्स फॉलो करके मेजर प्रॉब्लेम से बच सकते है जैसे अपन स्कूल में एक्जाम देने के पहले अगर कुछ काम नहीं हो फिर भी खुद के लिए चैलेंजस बराओ उन चैलेंजस को ब्रेक करने की कोचिश करो उसके वज़े से होगा क्या उसके वज़े से आपकी फिजिकल एक्सराइज भी हो जाएगी और आपके गुट्रने चटक ना भी बंद हो जाएगे अगर आप जिम जा सकते हो तो बेस्ट है वहाँ पर आपके फुल बॉड़ी की ट्रेनिंग हो जाएगी और अगर आप जिम जाना अफोर्ड नहीं कर सकते तो टेंसन नहीं लेने का तुमारा भाई पियार की लहना आप जिम नहीं जा सकते तो घर पर रोज योगा करना चालू कर दो आप रोज योगा कर सकते हो जिसे आपकी मसल्स ओपन हो जाएगी और आपको फ्यूचर में जाके कोई भी तकलीफ नहीं होगी step number 3 eat fruits जैसे कि आप grapes, oranges, blueberries, blackberries खा सकते हो क्योंकि उनमें vitamin C बहुत जादा होता है जो inflammation को कम करता है ये भाई लोग आपके घुटने के दर्द को कम करने में मदद करेंगे और last step step number 4 वो है rest, body को raise देना भी बहुत जादा जरूरी है आप जितना raise दोगे उतना जल्दी recover करोगे और अगर आपका दर्द फिर भी ठीक नहीं होता है तो भाई लोग you should consult doctor, doctor से डरने का नहीं क्योंकि doctor हमारे लिए अच्छे के लिए ही होते है तो you should consult doctor नहीं हो